टाइम 24 नियूज जस्पा सच दिखाने का के लिए लोगों से जो बन पड़ रहा है उनके लिए वो सब करने में जुटे हैं ऐसे में लोगों को खाने पीने की कोई दिक्कत ना हो इस लिहाद से लोग उनकी चौकर तक खाथ सामगरी पहुचाने की पुरजोर कोशिश में जुटे हैं जमात सल्मानी ऑफ इंडिया के जलाद्याक्ष यामीन सल्मानी की और से जरूरतमन्द लोगों के बीच चावल के पैकेट वितरन किये जा रहे हैं सल्मानी समाज से तालुक रखने वाले स्यकंदरबाद निवासी यामीन ने दावा किया कि इस बुरे वक्त में जरूरतमन्द और असाहाई लोगों के लिए उनसे जो कुछ बन पड़ेगा उसके लिए वो और उनका समाज सब करने के लिए पूरी तरह तयार है इस वरान यामीन ने कोरोना के मद्देनजार लोगों से लोगडाउन का पूरी तरह पालन करने की अपील भी की जमाते सलमानी ओफ इंडिया का मुहमद यामीन सलमानी जिलाद धैक्स सलमानी समाज आज आपकी और से समंगरी वितल की जा रही है खादेश अमंगरी जै कैसे लोगों तक पहुचाएंगे और किन-किन बात और खेल लगा जाएंगे सलमानी समाज की तरफ से हमारे परदर्स अजर्ड दाक्टर खालिद उमर साव और जितने भी हमारी टीम के सम्मानित लोग यहां पर मौजूद है उन सबकी तरफ से हम यह मैसेज देना चाहते हैं कि जो हमारे सहर के अंदर गरीब लोग हैं उनको यह सामगरी वित्रन करने दी जा रहे है इसकी वज़ए से कोई भी भाहिह हमारे किसी इसा कीम अ मदध क Präsident और हमारी। तो जम और रहे हैं और फूर्ड गरीब लोगें उनकी तक स्वित्रन की आजसा मगरी जिससे विए अना सोएं किसी भी घर के अंदर, किसी भी समाज के अंदर जादे जादे हमने इस कोशिश किये, इस महीम को चलाया है और हमने ये भी अपील किये सबी लोगों से शेहर के अंदर कि इस lockdown का पूरी-पूरी तरह पालन करें और इस lockdown को तोड़ना की कोशिश ना करें यह हमारे हित के लिए बहुत ही एहम जरूरी है सोसल डिस्टेंस बनाए रखना और अपने अपने घरों में सुरक्षित रहना इसलिए हम इस मुहिंद को आगे बढ़ाते हुए जब तक यह लोगडान जारी रहेगा हम आगे भी इस मित्रन को करने की कोशिस करते रहेंगे और तरब है कि आमिन सुल्मानी समाजिक कार्यों में हमेशा बढ़ चड़ कर हिस्सा लेने के लिए जाने जाते हैं एडिटर इन चीफ इकबाल सहफी के साथ शाकिर मालिक टाइम टुएडिफोर न्यूज को ला भूले